google photo app के अंदर password kaise lagaye. हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आपके google photo के अंदर जो है password लगाना है लेकिन आपको पता नहीं है कि आप अपने google photo के अंदर password kaise लगा सकते हैं जिससे कोई भी जो है आपका google photo app को ओपन ना कर पाए, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो google photo app के अंदर password लगाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप अपने google photo app के अंदर password लगा सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन की जरूरत पड़ सकती है जो आपके ही प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। प्ले स्टोर ओपन कीजिए, सर्च पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे सर्च कीजिए लॉक। तो लॉक आप जैसे ही सर्च करेंगे ना तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आएगा। इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर लीजिए, यानी इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। और इंस्टॉल करने के बाद अब इसे कट कर देना है। अब आपको उस एप्लीकेशन को ओपन करना है, जैसे कि देख सकते हैं जो अभी हमने डाउनलोड किया इसको खोल लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको बोलेगा क्रिएट ए मास्टर पिन। तो यहाँ पर आप जो पिन सेट करेंगे ना वही पिन आपके google photo app के अंदर जो है ओपन करते समय पूछा जाएगा। तो आपको जो है एक पिन सेट करना है फोर डिजिट का से आगे या फिर दोस्तों फोर डिजिट से ज़्यादा आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे में राइट पे क्लिक करना है। यहाँ पर बोल रहा है enter the pin again to confirm it, तो आपको सेम पिन दोबारा आपको डालना है कंफर्म करने के लिए। फिर आपको राइट पे क्लिक करना है। यहाँ पर बोलेगा फिंगरप्रिंट अटैच करने के लिए, तो अगर आप चाहते हैं फिंगरप्रिंट लगाना तो आप येस पे क्लिक कीजिए, वरना आप नो कर दीजिए। इसके बाद कुछ इस तरह का पेज आता है, नीचे में प्लस वाला आइकन दिखेगा, आपको इस प्लस पे क्लिक कर देना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आपके मोबाइल का जितना भी एप्लीकेशन होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है और जो एप्लीकेशन में लॉक लगाना चाहते हैं उस एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है। जैसे कि यहाँ पर google photo में लगाना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे गूगल डाला तो नहीं आया, तो आपको यहाँ पर डालना क्या है, फ़ोटो डालना है, ठीक है, तभी आएगा। फ़ोटो डालने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन आ गया, आपको इस एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपका एप्लीकेशन यहाँ पे आ गया और हो सके तो आपसे परमिशन पूछा जाएगा, जिस परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। इतना काम करने के बाद आपके ऐप के अंदर लॉक लग गया। अब चलिए मैं अपना यहाँ पर जो है ऐप को ओपन करके दिखाता हूँ। अब जैसे ही मैं यहाँ पर जो है google photo app को खोलूँगा तो मेरे google photo app के अंदर password पूछा जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो जो हमने वहाँ पे password लगाया था उस password को डालेंगे, हमारा google photo यहाँ पर ओपन हो गया। एंड इस तरीके से आप भी अपने google photo में password को लगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।